Raksha Bandhan भारत में मनाया जाने वाला एक प्रमुख त्योहार है। परंपरागत रूप से इस दिन बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधती हैं, जो उनके प्रेम और सुरक्षा के वचन का प्रतीक होती है। लेकिन इस त्योहार के पीछे छिपी कहानियां और परंपराएं आपको शायद ही पता होंगी। कहानी की शुरुआत कुछ इस प्रकार होती है कि राक्षस राज बलि, जो कि भक्त प्रहलाद के पुत्र थे और विष्णु भक्त होने के साथ साथ महादेव के भी परम भक्त थे, ने महादेव की भक्ति से कई वरदान प्राप्त किए। राजा बलि ने यज्ञ संपूर्ण करने का अनुष्ठान किया, जिससे देवताओं को चिंता होने लगी कि अगर बलि ने स्वर्ग पर कब्जा कर लिया तो पृथ्वी पर आतंक मच जाएगा। इस चिंता के चलते देवता भगवान विष्णु के पास पहुंचे, जिन्होंने राजा बलि को रोकने के लिए वामन अवतार धारण किया और एक ब्राह्मण के रूप में बलि के पास जाकर 3 पग भूमि मांगी। राजा बलि ने वचन देकर भूमि दान कर दी। वामन रूपी विष्णु ने एक पग में स्वर्ग, दूसरे पग में धरती नाप ली। जब तीसरे पग के लिए कोई स्थान नहीं बचा तो राजा बलि ने वचन का पालन करते हुए अपना सिर आगे कर दिया, जिस पर विष्णु ने तीसरा पग रखा। राजा बलि की दानशीलता से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने उन्हें वरदान मांगने को कहा। राजा बलि ने भगवान विष्णु से वरदान में मांगा कि वे उनके साथ पाताल लोक में रहें। विष्णु जी को वैकुंठ छोड़कर पाताल लोक में पहरा देना पड़ा। इस वियोग को सहन न कर पाने वाली माता लक्ष्मी ने भगवान शिव से सहायता मांगी। शिवजी ने सलाह दी कि अगर माता लक्ष्मी राजा बलि को किसी बंधन में बांध लें तो वे श्रीहरि को वापस बुला सकती हैं। शिवजी ने वासुकी नाग को रक्षा सूत्र के रूप में लक्ष्मी जी के साथ भेजा। माता लक्ष्मी पाताल लोक पहुंचकर नाग कन्या का रूप धारण करती हैं और राजा बलि से सहायता की याचना करती हैं। बलि ने उनकी सहायता स्वीकार की और लक्ष्मी जी ने उन्हें रक्षा सूत्र बांध दिया। बलि ने लक्ष्मी जी को वचन दिया कि वह सदैव उनकी रक्षा करेंगे। इसके बाद माता लक्ष्मी ने अपने वास्तविक स्वरूप का परिचय दिया और बलि से भगवान विष्णु को वरदान स्वरूप मांग लिया। राजा बलि ने अपना वचन निभाते हुए भगवान विष्णु को वैकुंठ वापस जाने की अनुमति दी। इसके बाद बलि ने कहा कि आज से जो भी स्त्री किसी पुरुष को रक्षासूत्र बांधकर उसे भाई मानकर उसकी रक्षा का वचन मांगेगी, वह पुरुष उसकी रक्षा के बंधन में बंध जाएगा। तभी से श्रावण मास की पूर्णिमा को हर बहन अपने भाई को रक्षासूत्र बांधती है और भाई उस बंधन में बंधकर अपनी बहन की रक्षा का वचन देता है। यही कारण है कि इस पर्व को Raksha Bandhan कहा जाता है। इसके अलावा एक और कहानी महाभारत से जुड़ी हुई है, जब द्रौपदी ने भगवान कृष्ण के हाथ में चोट लगने पर अपनी साड़ी का एक टुकड़ा फाड़कर उनके हाथ पर बांध दिया था। इस घटना ने भगवान कृष्ण को इतना प्रभावित किया कि उन्होंने द्रौपदी को हमेशा उसकी रक्षा करने का वचन दिया। यह घटना Raksha Bandhan का एक प्रमुख प्रतीक बन गई, जहां भाई अपनी बहन की सुरक्षा का वचन देता है। और इतना ही नहीं, Raksha Bandhan के ऐतिहासिक कहानी मुगल काल से भी जुड़ी है, कहा जाता है कि चित्तौड़ की रानी कर्णावती ने मुगल सम्राट हुमायूं को राखी भेजकर अपनी रक्षा की याचना की थी। हुमायूं ने रानी कर्णावती की रक्षा के लिए तुरंत अपनी सेना भेजी। ये घटना raksha bandhan के सामाजिक और राजनीतिक महत्व को दर्शाती है, जो धर्म और जाति की सीमाओं को तोड़कर एकता का प्रतीक बन गई। Raksha Bandhan का त्योहार मुख्य रूप से भाई बहन के प्रेम और स्नेह का प्रतीक है। इस दिन बहनें सुबह सवेरे स्नान करके पूजा की तैयारी करती हैं। वे भगवान की मूर्ति के सामने दीप जलाकर, तिलक लगाकर और आरती करके पूजा करती हैं। इसके बाद वे अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती हैं और मिठाई खिलाती हैं। भाई बदले में अपनी बहन को उपहार देता है और उसकी रक्षा का वचन लेता है। यह परंपरा सदियों से चली आ रही है और आज भी उसी भावना के साथ मनाई जाती है। राखी बांधने की परंपरा के अलावा Raksha Bandhan के दिन कई परिवारों में जनेऊ बदलने की परंपरा भी होती है। जनेऊ या yagnopavit हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण धार्मिक धागा होता है, जिसे ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य जातियों के लोग धारण करते हैं। इसे 3 सूत के धागों से बनाया जाता है, जो ब्रह्मा, विष्णु और महेश का प्रतीक होते हैं। इसके साथ ही ये देवरण, पितृऋण और अर्शिरण का भी प्रतीक माना जाता है। इसके बिना हिंदू धर्म में विवाह जैसे महत्वपूर्ण संस्कार नहीं किए जा सकते। धर्म ग्रंथों और श्री श्री रविशंकर जी के अनुसार हर व्यक्ति के जीवन में 3 प्रमुख जिम्मेदारियां होती हैं: माता पिता के प्रति, समाज के प्रति और ज्ञान के प्रति। जनेऊ इन्हीं जिम्मेदारियों की याद दिलाता है और व्यक्ति को शुद्धता और अनुशासन का पालन करने के लिए प्रेरित करता है। जनेऊ बदलने की प्रक्रिया को श्रावणी उपाकर्म कहते हैं, जो हर साल सावन पूर्णिमा के दिन श्रवण नक्षत्र में किया जाता है। इस दिन जनेऊ को बदलकर नए संकल्प लिए जाते हैं और पिछले साल के जाने अनजाने किए गए पापों का प्रायश्चित किया जाता है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार गृहस्थ और वानप्रस्थ वाले व्यक्ति को 2 yagnopavit और ब्रह्मचारी को 1 yagnopavit पहनना चाहिए। इस परंपरा का पालन करना न केवल धार्मिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह जीवन में अनुशासन और शुद्धता बनाए रखने के लिए भी महत्वपूर्ण है। श्रावणी पूर्णिमा के दिन व्यक्ति को नदी के तट पर जाकर पंचगव्य, गाय के दूध, दही, घी, गोबर, गोमूत्र से स्नान करना चाहिए। इसके बाद आराशी पूजन, सूर्योपस्थान और जनेऊ पूजन कर नया yagnopavit धारण करना चाहिए। यह संस्कार व्यक्ति का दूसरा जन्म माना जाता है। इसके बाद यज्ञ किया जाता है, जिसमें ऋग्वेद के मंत्रों से आहुतियां दी जाती हैं। प्राचीन काल में इस प्रक्रिया के बाद ही नए बटुकों, छात्रों की शिक्षा आरंभ होती थी। आज भी गुरुकुलों में इस परंपरा का पालन किया जाता है, लेकिन वर्तमान समय में Raksha Bandhan के दिन पवित्र नदी में स्नान किया जाता है या घर में पवित्र जल से स्नान किया जाता है। स्नान के बाद जनेऊ को पूजन सामग्री के साथ पलाश के पत्ते पर रखा जाता है। इसे साफ किया जाता है और फिर मंत्रों के साथ पूजा की जाती है। जनेऊ पर चावल, फूल आदि चढ़ाकर मंत्रोच्चार किया जाता है। मंत्रों के साथ जनेऊ को अभिमंत्रित किया जाता है। गायत्री मंत्र पढ़ते हुए नए जनेऊ को धारण किया जाता है। इसके बाद पुराने जनेऊ को जल में प्रवाहित कर दिया जाता है। Raksha Bandhan का महत्व केवल परंपराओं तक ही सीमित नहीं है। ये त्योहार आधुनिक समाज में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आज के समय में जहां परिवार के सदस्यों के बीच की दूरी बढ़ती जा रही है, Raksha Bandhan उन्हें एकजुट करने का एक माध्यम बन गया है। ये त्योहार न केवल भाई बहन के रिश्ते को मजबूती देता है, बल्कि परिवार के अन्य सदस्यों के बीच भी प्रेम और एकता का संदेश फैलाता है। इतिहास में झांकते हुए हम देखते हैं कि कैसे Raksha Bandhan ने समाज में सद्भाव और एकता का संदेश फैलाया है। राखी का धागा न केवल भाई बहन के बीच का बंधन है, बल्कि यह एक ऐसा सूत्र है जो समाज में विभिन्न धर्मों और जातियों के बीच की खाई को पाटने का काम करता है। समय के साथ Raksha Bandhan का स्वरूप भी बदलता गया है। अब यह त्योहार केवल भाई बहन के रिश्ते तक सीमित नहीं रह गया है। आज के दौर में लोग अपने करीबी दोस्तों, रिश्तेदारों और यहाँ तक कि समाज के विभिन्न वर्गों के लोगों को भी राखी बांधते हैं। ये एकता और सद्भाव का प्रतीक बन गया है, जो समाज में सभी के लिए समानता और सम्मान का संदेश देता है। इसके साथ ही Raksha Bandhan के दिन कई सामाजिक संगठन और गैर सरकारी संस्थाएं भी विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन करती हैं, जिनका उद्देश्य समाज के वंचित और जरूरतमंद वर्गों को मदद पहुंचाना होता है। यह त्योहार न केवल व्यक्तिगत रिश्तों को मजबूत करने का काम करता है, बल्कि समाज में समानता और भाईचारे की भावना को भी बढ़ावा देता है। Raksha Bandhan का यह संदेश आज के समय में और भी प्रासंगिक हो गया है, जब समाज में विभाजन और असमानता की समस्याएं बढ़ती जा रही हैं। राखी का धागा हमें यह याद दिलाता है कि हम सभी एक ही मानवता के हिस्से हैं और हमें एक दूसरे की रक्षा और सम्मान करना चाहिए। आज के समय में जब पर्यावरण संरक्षण एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन गया है, Raksha Bandhan को भी एक पर्यावरण अनुकूल तरीके से मनाने की दिशा में प्रयास किए जा रहे हैं। कई लोग अब प्राकृतिक और बायोडिग्रेडेबल राखी का उपयोग करने लगे हैं, जो पर्यावरण के लिए हानिकारक नहीं होती। इसके साथ ही इस त्योहार का महत्व आज के समय में और भी बढ़ गया है, जब हमें समाज में समानता, एकता और भाईचारे की भावना को मजबूत करने की आवश्यकता है। यदि आपको यह Raksha Bandhan विशेष वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर करना न भूलें और सर्कल दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि आप अधिक जानना चाहते हैं तो बायां वीडियो देखें।